अब हम सेंटक्रोमेन अर्थात स्वास्थ्य कार्यक्रम में जिसे हम छाया के नाम से जानते हैं, इस गर्भ निरोधक साधन के बारे में और विस्तार से समझते हैं। छाया गोली बाकी की गर्भ निरोधक गोलियों में से एकमात्र ऐसी गोली है जो हार्मोन रहित है, जो कि बहुत ही सुरक्षित है और प्रभावी है। इसे रोज़ रोज़ खाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। छाया गोली उन महिलाओं के लिए लाभकारी है जो कि अनीमिया ग्रसित हैं, क्योंकि छाया खाने के बाद माहवारी थोड़ी कम होती है व ज़्यादा अंतराल पर होती है। छाया के प्रत्येक पत्ते में आठ गोलियाँ होती हैं। सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर छाया गोली निशुल्क उपलब्ध है। अब बात करते हैं कि छाया का उपयोग कौन कर सकता है। सभी महिलाएँ छाया का प्रयोग कर सकती हैं। किसी भी उम्र की महिला छाया का प्रयोग कर सकती है, चाहे उन्हें बच्चे हों अथवा ना हों। जिन महिलाओं को माला एन से साइड इफ़ेक्ट हो, वह छाया ले सकती हैं। स्तनपान कराने वाली महिलाएँ इसका प्रयोग कर सकती हैं, क्योंकि यह दूध की मात्रा पर कोई प्रभाव नहीं डालता है। तो आइए देखते हैं कि किन परिस्थितियों में छाया नहीं देनी चाहिए। यदि अंडाशय में सिस्ट हो, बच्चेदानी के मुख में बदलाव हो, पीलिया, लीवर की बीमारी या किसी भी प्रकार की एलर्जी हो, या फिर गंभीर बीमारी हो जैसे टीबी या गुर्दे की बीमारी। छाया गोली की प्रभावशीलता गोली शुरू करने पर भी निर्भर करती है। तो हमें यह जानना अत्यंत आवश्यक है कि छाया गोली कब से लेना शुरू करें। छाया गोली माहवारी शुरू होने के पहले दिन से शुरू करनी चाहिए। चूँकि छाया गोली हार्मोन रहित है और माँ के दूध की मात्रा पर कोई असर नहीं डालती है, तो प्रसव के बाद हर परिस्थिति में इसे हम तुरंत शुरू कर सकते हैं। भले ही महिला पूर्ण रूप से स्तनपान कराती हो, आंशिक रूप से स्तनपान कराने वाली महिला हो या स्तनपान ना कराने वाली महिलाएँ हों। जिन महिलाओं का गर्भपात हुआ है वे छाया गोली गर्भपात होने के तुरंत बाद या सात दिन के अंदर ले सकती हैं। ध्यान रखें, छाया शुरू करने से पहले डॉक्टर द्वारा महिला की जांच आवश्यक है। अब जानते हैं कि छाया गोली लेने का सही शेड्यूल क्या है। यदि किसी महिला की माहवारी का पहला दिन रविवार है और उसने पहली गोली रविवार को खाई है, तो अगली गोली वह शेड्यूल के अनुसार बुधवार को लेगी। यह शेड्यूल वह तीन महीने तक दोहराएगी और चौथे महीने से हफ्ते में एक गोली खाएगी। यह एक गोली वह हर रविवार को खाएगी, क्योंकि पहली गोली उसने रविवार से शुरू की थी। ऐसे ही महिला सारिणी के अनुसार पहली गोली जिस दिन से खाना शुरू करेगी, चौथे महीने से हफ्ते में एक गोली वह उसी दिन खाएगी।
छाया गोली खाने से महिलाओं में कुछ शारीरिक बदलाव आ सकते हैं, जैसे कि मासिक धर्म का देर से आना या मासिक धर्म का कम आना। परंतु इन शारीरिक बदलाव से घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि गर्भ निरोधक के निरंतर इस्तेमाल से कुछ दिनों में यह बदलाव अपने आप ठीक हो जाते हैं। चलें, अब देखते हैं कि यदि कोई महिला गोली खाना भूल गई है तो वह भूली हुई गोली खाने का प्रबंधन कैसे करेगी। गोली लेना भूल जाने के बाद जितना जल्द हो सके इसे ले लें। यदि एक या दो दिन गोली लेना भूल गई है, लेकिन अभी सात दिन नहीं हुए हैं तो सामान्य समय सारिणी जारी रखनी चाहिए और क्लाइंट को अगले मासिक धर्म के शुरू होने तक बैकअप विधि का इस्तेमाल करना चाहिए। यदि सात से ज़्यादा दिन तक गोली लेना भूल गई है तो क्लाइंट को नए प्रयोगकर्ता की तरह इसे फिर से लेना शुरू करना चाहिए, यानी तीन महीने तक हफ्ते में दो बार और उसके बाद हफ्ते में एक बार। साथ ही अगले मासिक धर्म के शुरू होने तक बैकअप विधि का इस्तेमाल करना चाहिए।